हेलो, नमस्कार, गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप सब? तो करंट अफेयर के साथ फिर मैं सुबह सुबह हाजिर हो गया हूँ। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो पहला जो क्वेश्चन है वो आप देख रहे हैं, यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है तियानवेन, तियानवेन प्रथम या तियानवेन फर्स्ट, ठीक है। अब ये तियानवेन क्या है? तो चीन का मंगलयान है, चीन का मंगलयान है तियानवेन, जिसको वेनचांग स्पेस लॉन्च सेंटर से लॉन्च कर दिया गया है। जिसको क्या किया गया है, ये हेनान प्रांत में पड़ता है, हेनान प्रांत के वेनचांग जो आपका लॉन्च स्पेस सेंटर है वहाँ से इसको क्या कर दिया गया है, लॉन्च कर दिया गया है। और जिस रॉकेट के जरिए इसको लॉन्च किया गया है उस रॉकेट का नाम है लॉन्ग मार्च फाइव वाई फोर, ठीक है। नॉर्मली क्या लिखा मिलता है, लॉन्ग मार्च फाइव लिखा मिलता है, पूरा नाम इसका है लॉन्ग मार्च फाइव वाई फोर। ये रॉकेट जो है यूज किया गया है और ये जो रॉकेट है वो अपने साथ एक रोवर लेकर गया है। अब रोवर के बारे में मुझे बताना नहीं पड़ेगा क्योंकि चंद्रयान टू इससे पहले जब गया था तो जो आपके रोवर वगैरह हैं उनके बारे में आप खूब पढ़ चुके हैं, बहुत अच्छी तरीके से जान चुके हैं, ठीक है। अब प्रश्न हमारे सामने ये है कि ये जो मंगलयान है इसका उद्देश्य क्या है, किस उद्देश्य से चाइना ने इसको जो है लॉन्च किया है। तो पहला इसका उद्देश्य ये है कि मंगल की जो धरती है वहाँ का जो, वहाँ की जो सतह है उस पर बर्फ़ का पता लगाना कि वहाँ पर बर्फ़ मौजूद है या नहीं, इसके बारे में पता लगाना। साथ ही साथ जो है मंगल की जलवायु कैसी है, ठीक है, और मंगल की जो सतह है उसकी विशेषता क्या है और मंगल का पर्यावरण कैसा है उसके बारे में जो है वो डीप में स्टडी करना, ये इसका मुख्य काम होगा। किसका? तियानवेन प्रथम का। तो तियानवेन प्रथम क्या है? चाइना का मंगलयान है जिसको लॉन्च कर दिया गया है, ठीक है। चलिए इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। तो अगला जो प्रश्न है वो है आपका न्यूमोकल पॉलीसैकेराइड कंज्यूमेट वैक्सीन, ठीक है। Pneumococcal polysaccharide conjugate vaccine, short में इसको बोला जाता है पीवीसी। क्या बोलते हैं इसको? पीवीसी, ठीक है। अब यहाँ पर एक चीज़ आप समझिएगा, ये जो वैक्सीन्स होती हैं या इस, इससे ऐसी जो वैक्सीन्स होती हैं इनको भारत में डेवलप नहीं किया जाता था, इनका हम क्या करते थे, आयात करते थे, अच्छा खासा खर्च भी आता था और इनका उपयोग जो है वो निमोनिया या उस, उसी प्रकार की बीमारियां जो होती हैं उनमें किया जाता था। तो ये जो न्यूमोकल पॉलीसैकेराइड कंज्यूम वैक्सीन है ये जो पहली है जिसका जो है स्वदेश में क्या किया गया है, विकास किया गया है, अर्थात एक ऐसी हो जाएगी, स्वदेशी हो जाएगी। और इसका विकास किसने किया है? भारतीय सीरम संस्थान पुणे ने। भारतीय सीरम संस्थान पुणे ने जो है इसका विकास किया है, ठीक। किसमें उपयोग होता है? निमोनिया के उपचार में इसका प्रयोग किया जाता है और इससे पहले हम इसका क्या कर रहे थे, आयात कर रहे थे। मुख्य रूप से आपको बात क्या याद रखनी है, निमोनिया के उपचार में प्रयोग की जाने वाली न्यूमोकल पॉलीसैकेराइड कंज्यूम वैक्सीन का अभी जो है क्या किया गया है, देश में विकास किया गया है। और ये किसने विकास किया है? भारतीय सीरम संस्थान, जो कि कहाँ पर है, पुणे में स्थित है, ठीक है। दो क्वेश्चन आपको समझ में आए। अब उसके बाद हम बात करते हैं जो मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन होगा आज वाले लेक्चर का, काफ़ी इंपॉर्टेंट आपके लिए है क्योंकि इससे जो है करंट से क्वेश्चन बनेंगे बनेंगे और जीएस में भी इससे क्वेश्चन तमाम सारे बनने वाले हैं। तो क्वेश्चन क्या है, कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 2009 या फिर उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2000, माफ़ कीजिए 2019 है वो, कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 2019 या फिर आपका उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2019। अब देखिए मैं आपको बता देता हूं कि 20 जुलाई 2020 से पहले आपके पास जो आपकी, आपके संरक्षण के लिए, आपकी रक्षा के लिए या फिर आपके अधिकारों के लिए जो आपका कंज्यूमर एक्ट था वो आपका 1986 वाला था, कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 1986 वाला था आपके पास, ठीक है। और इसमें तमाम सारी खामियां थी क्योंकि 1986 में ये बना था हमारे संरक्षण के लिए और तब से अभी तक समय जो है बहुत ज़्यादा बदल चुका है। 1986 में जब ये बना होगा तब ई कॉमर्स कंपनियां नहीं होंगी। ई कॉमर्स कंपनियां जानते हैं, जैसे अमेजॉन हो गया, फ्लिपकार्ट, फ्लिपकार्ट हो गया, तमाम सारी ई कॉमर्स कंपनियां हैं, ठीक है। ये कंपनियां नहीं होंगी तो इनको लेकर कोई भी रूल रेगुलेटरी उसमें नहीं होगी कि अगर इन कंपनियों के द्वारा हमारे साथ फ्रॉड किया जाएगा तो फिर हम कहाँ जाएंगे, नहीं था ना इसमें, बिल्कुल नहीं होगा। साथ ही साथ अब देखिए 1986 के आसपास जो है टीवी वगैरह भी बहुत ज़्यादा चलन में नहीं था, तो विज्ञापन वगैरह भी नहीं आते थे, ठीक है। एक्टर या सुपरस्टार जो है, एक्टर या एक्ट्रेस जो है वो तमाम प्रकार के विज्ञापन नहीं करते थे, भ्रामक विज्ञापन नहीं करते थे। लेकिन अब आप देख रहे हैं कि बहुत सारे भ्रामक विज्ञापन भी आते हैं। तो तमाम ऐसी चीज़ें थी जो कि उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 1986 में नहीं थी। तो इसीलिए क्या किया गया कि उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2019 को जो है 20 जुलाई 2020 से क्या कर दिया गया है, लागू कर दिया गया है। और इसने स्थान किसका लिया है, कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 1986 या उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 1986 का इसने स्थान लिया है, ठीक है। अब हम एक पॉइंट इसमें देखेंगे कि वो बिंदु जो 1986 वाले उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम में नहीं थे, ऐसे पॉइंट की हम बात करेंगे जो उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 1986 में नहीं थे लेकिन उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2019 में मौजूद हैं, ठीक है। पॉइंट नंबर एक मैं आपको बता देता हूं, ई कॉमर्स कंपनियां भी जो हैं अब इसके दायरे में आएंगी। ई कॉमर्स कंपनियों को इसके दायरे में लाया गया है। अगर कोई फ्रॉड आपके साथ होता है e company e commerce company के द्वारा, तो आप उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2019 के तहत जो है उसके खिलाफ कार्रवाई कर सकते हैं, उसके खिलाफ कोर्ट में जा सकते हैं। इससे पहले 20 जुलाई के पहले अगर किसी भी प्रकार का फ्रॉड होता था अमेजॉन, फ्लिपकार्ट या फिर स्नैपडील या फिर और भी तमाम सारी जो ई कॉमर्स कंपनियां हैं, तो क्या होता था, आप उसी से ही शिकायत करते थे, निवारण हो जाता था या फिर नहीं होता था। क्या किसी कोर्ट में या कहीं पर आप उसके खिलाफ जो है जा सकते थे? नहीं जा सकते थे। लेकिन अब आप 20 जुलाई से जा सकेंगे क्योंकि ई कॉमर्स कंपनियां भी इसके दायरे में आ गई हैं, ठीक है। अच्छा, अब दूसरा पॉइंट एक और अगर हम देखें कि अगर किसी उपभोक्ता के साथ, किसी कंज्यूमर के साथ कोई बड़ा फ्रॉड होता है, बड़ा उसको नुकसान होता है, तो फिर क्या करना पड़ेगा, जो कंपनी या फिर जो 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 आपका सेलर होगा, जो आपका सप, सप्लायर होगा, वो पाँच लाख रुपए जो क्या करेगा, उसको जुर्माना देगा। ठीक है, बड़ा नुकसान होने पर उपभोक्ता को पाँच लाख रुपए तक का जुर्माना दिया जाएगा और साथ ही साथ जो है वो सात साल तक की उसको कैद भी हो सकती है। कौन? जिसने फ्रॉड किया होगा। अगर इन केस किसी मामले में कंज्यूमर की डेथ हो जाती है तो 10 लाख रुपए तक का जुर्माना दिया जाएगा और साथ ही साथ आजीवन कारावास या सात साल कारावास का जो है प्रावधान उसमें भी है। ठीक है, छोट बड़ा अगर नुकसान होता है तो पाँच लाख रुपए जुर्माना है, डेथ हो जाती है कंज्यूमर की तो 10 लाख रुपए जुर्माना है। सजा मैं आपको बता ही रहा हूं साथ में। अब एक पॉइंट और समझिएगा आप, जो भ्रामक विज्ञापन सेलिब्रिटीज द्वारा किए जाते हैं, ठीक है, भ्रामक विज्ञापन सेलिब्रिटीज द्वारा किए जाते हैं, उनके खिलाफ अगर कोई केस फाइल किया जाता है तो उन पर 10 लाख रुपए तक का जुर्माना, उनसे 10 लाख रुपए तक का जुर्माना लिया जाता है। यानी जो सेलिब्रिटीज हैं वो भी आपके जो हैं वो उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2019 में लपेट लिए गए हैं। और एक और चीज़, अगर आप किसी भी सप्लायर, किसी भी आपूर्ति वाले के खिलाफ अगर झूठी कंप्लेंट करते हैं तो आप पर भी पचास हज़ार रुपये जुर्माना लगाया जा सकता है। तो ये कुछ मुख्य बिंदु हैं उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2019 के। यानी ई कॉमर्स कंपनियां जो हैं वो आ गई हैं। अगर कोई सेलिब्रिटी भ्रामक विज्ञापन करता है तो उस पर 10 लाख रुपए तक का जुर्माना है। बड़ा नुकसान किसी कंज्यूमर को होता है तो फिर उसको 5 लाख रुपए तक का मुआवजा दिया जाएगा और अगर डेथ हो जाती है कंज्यूमर की तो उसको 10 लाख रुपए तक का मुआवजा दिया जाएगा। ठीक है, ये कुछ बातें हैं कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 2019 की। लागू कब से हुआ है, स्थान किसका लिया है और वो पॉइंट जो 1986 वाले में नहीं थे। ठीक, अब आगे बात करते हैं। अगला प्रश्न है, नाम लिखा हुआ है चंद्रिका प्रसाद संतोखी। चंद्रिका प्रसाद संतोखी की बात करें तो ये भारतीय मूल के हैं। ठीक है, भारतीय मूल के हैं और इनको सूरीनाम का राष्ट्रपति चुना गया है। सूरीनाम की संसद है नेशनल असेंबली, उसने इनको क्या किया है, वहां का राष्ट्रपति चुना गया है, सर्वसम्मति सर्वसम्मति से इनको राष्ट्रपति चुना गया है। और डेसी बाउटर्स को इन्होंने क्या किया है, हराया है। ठीक, डेसी बाउटर्स को हराया है। तो इनका नाम आपको याद रखना है और साथ ही साथ अब थोड़ा सा हम सूरीनाम के बारे में बात करेंगे, थोड़ा सा इसको समझ लीजिए। देखिए, सूरीनाम की अगर बात करें तो कुछ इस प्रकार से आपको दिखाई देता है। ये जो आप देख रहे हैं ये क्या हो जाएगा आपका, ये आपका जो एक उत्तरी अमेरिका होता है, एक दक्षिणी अमेरिका होता है, तो ये दक्षिणी अमेरिका है पूरा, दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप है पूरा। और इस महाद्वीप में इस वाले हिस्से में आएंगे तो यहाँ पर ये एक कंट्री आपको मिलता है जिसको हम बोलते हैं गुयाना या गुयाना, और इसी के बगल में एक कंट्री है जिसको हम बोलते हैं सूरीनाम। इसको हम क्या बोलते हैं, सूरीनाम बोलते हैं। और इसके एक बगल में और कंट्री है जिसको कहा जाता है फ्रेंच गुयाना।
फ्रेंच गुयाना, ये तीन कंट्री हैं, हैं बहुत सारी। इस साइड में आप आएंगे तो यहाँ पर वेनेजुएला मिलेगी, उसके बाद कोलंबिया मिलेगी, इक्वेडोर आपको मिलेगा। इस प्रकार से आप नीचे चलते चले आएंगे तो तमाम सारी कंट्री मिलेंगी। चिली है, अर्जेंटीना है, ये आपका ब्राज़ील है, तो तमाम सारी कंट्री हैं, उन पर अभी हम बात करने वाले नहीं हैं। हमको किसके बारे में बात करनी है? सूरीनाम के बारे में। तो सूरीनाम मुख्यतः जो है अगर हम देखें तो दक्षिण अमेरिकी कंट्री है, दक्षिण अमेरिकी कंट्री है और इसके आसपास ये जो आप समुद्री क्षेत्र देख रहे हैं, यहाँ पर क्या होगा, इसके आसपास ये समुद्री क्षेत्र होगा। तो अभी हाल में ही क्या हुआ है कि सूरीनाम का जो समुद्री एरिया है यहाँ पर बहुत बड़े तेल के भंडारण पाए गए हैं, ठीक है, बहुत बड़े तेल के भंडारण पाए गए हैं। तो ऐसे में आगे चलकर जो है सूरीनाम की जो आर्थिक स्थिति है, जो इकोनॉमिक कंडीशन है, वो बहुत बदलने वाली है या बहुत अच्छी हो सकती है जब ये तेल के भंडारण जो है इनको खोद के प्राप्त कर लिया जाएगा, ठीक है, यहाँ पर काम आपका स्टार्ट हो जाएगा। तो सूरीनाम में क्या किया गया है, सूरीनाम का जो समुद्री क्षेत्र है, जलीय क्षेत्र है, वहाँ पर बड़े-बड़े तेल के भंडारण पाए गए हैं, ठीक। अब ये जो सूरीनाम आप देख रहे हैं, यहाँ पर पहले जो है उपनिवेश था किसका, नीदरलैंड का, यानी जो डच थे उनका यहाँ पर क्या था, उपनिवेश था, बाद में स्वतंत्र हो गया। यहाँ पर 27.4% आबादी जो है वो किसकी रहती है, इंडियन की। इंडियन आबादी यहाँ पर है 27.4%। और इसी इंडियन आबादी का ही नेतृत्व करते हैं कौन, चंद्रिका प्रसाद संतोखी। और इनको जो है यहाँ का क्या चुना गया है, राष्ट्रपति चुना गया है। एक पॉइंट और अगर मैं आपको बता दूं, सूरीनाम जो है मुख्य रूप से बॉक्साइट का क्या करता है, निर्यात करता है, और बॉक्साइट के निर्यात पर ही क्या है पूरी इसकी अर्थव्यवस्था टिकी हुई है, ठीक है। मुख्य रूप से बॉक्साइट का, ये बॉक्साइट का निर्यातक देश है। 27.4% यहाँ पर आबादी किसकी है, इंडियंस की है। ये यहाँ के नए राष्ट्रपति हैं, इनका नाम आपको याद रखना है, ठीक है। दो पॉइंट मैं आपसे पूछूंगा, सूरीनाम की राजधानी और सूरीनाम की करेंसी क्या है, वो आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा, ठीक है। और एक और पॉइंट आप बता सकते हैं, सूरीनाम के किनारे किनारे जो जलीय क्षेत्र होगा, ये कौन सा महासागर या कौन सा आपका सागर होगा, ये भी आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो ये हो गया सूरीनाम, चंद्रिका प्रसाद संतोखी और साथ ही साथ जो है इनको राष्ट्रपति बनाए जाने की बात। अब आगे अगर बात करें तो अगला जो प्रश्न होगा, देखिए समझ लीजिए, अगला जो प्रश्न है वो कारगिल विजय दिवस। कारगिल विजय दिवस। अब कारगिल विजय दिवस की बात करें तो आप जानते हैं कब मनाया जाता है, 26 जुलाई को मनाया जाता है। 1999 को कारगिल में, ठीक है, जम्मू कश्मीर में जो कारगिल आपका पड़ता है, कारगिल में भारत और पाकिस्तान के बीच युद्ध हुआ था, जिसमें हमने पाकिस्तान को हरा दिया था, लेकिन हमारे 500 से अधिक जवान जो हैं वो शहीद हो गए थे। और उसी 1999 को दिन था आपका 26 जुलाई और उसी 26 जुलाई को हमारे साल जो है क्या मनाते हैं, कारगिल विजय दिवस मनाते हैं। ठीक है, बस इतनी सी बात इसमें याद रखिएगा और कुछ नहीं। इसके बाद एक पॉइंट अगर और हम देखें, अगला जो करंट अफेयर देखें तो ये है कि हरियाणा सरकार ने क्या किया है, जो आपकी हरियाणा गवर्नमेंट है, हरियाणा गवर्नमेंट क्या कर रही है, एक विधेयक ला रही है और ये विधेयक है कुछ ऐसा कि इसमें पंचायती चुनाव में महिलाओं को 50 परसेंट रिजर्वेशन देने की बात कही जा रही है। ठीक है, यानी अगर आपसे पूछेगा हाल में ही किस राज्य की सरकार या कौन से राज्य की सरकार एक विधेयक ला रही है जिसमें महिलाओं को 50 परसेंट आरक्षण देने की बात कही गई है। ठीक है, तो वो हरियाणा सरकार है। अब एक पॉइंट मैं आपसे पूछ रहा हूँ, एक क्वेश्चन आपसे पूछ रहा हूँ इससे जुड़ा हुआ, आपको ये बताना है पंचायतों में रिजर्वेशन किस आरक्षण के तहत दिया जाता है या पंचायतों में महिलाओं को रिजर्वेशन किस आरक्षण के तहत दिया जाता है और मिनिमम कितना आरक्षण जो है महिलाओं को मिलता है पंचायतों में। मैक्सिमम राज्य पर डिपेंड है, राज्य के विधानमंडल पर डिपेंड है, वो जितना देना चाहे। ठीक है, मिनिमम कितना मिलता है और किस अनुच्छेद के तहत मिलता है, ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। अब इसके बाद एक और अगर हम देखें, एक और अगर हम देखें तो एक एक याचिका डाली गई थी कोर्ट में या सुप्रीम कोर्ट में। याचिका कुछ ऐसी थी कि योग, योगा जो आप जानते हैं, योग को स्कूली शिक्षा में क्या कर दिया जाए, अनिवार्य कर दिया जाए, यानी एक चैप्टर योग का भी होना चाहिए स्कूलों में और कंपलसरी हर जगह होना चाहिए। ये याचिका डाली गई थी सुप्रीम कोर्ट में और सुप्रीम कोर्ट ने इसको क्या कर दिया है, खत अनएक्सेप्ट कर दिया है, उसने इसको क्या कर दिया है, खारिज कर दिया है। उसने कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं है, ज़रूरी नहीं है कि योग को जो है एक चैप्टर या फिर जो है वो ज़रूरी विषय के रूप में स्कूलों में शामिल किया जाए। ठीक, तो ये कुछ पाँच सात क्वेश्चन थे, इनको आप एक बार पढ़ लीजिएगा, अच्छे क्वेश्चन है। ये वाला क्वेश्चन भी अच्छा है, ये वाला क्वेश्चन भी अच्छा है, कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट उन्नीस दो हज़ार उन्नीस वाला भी क्वेश्चन अच्छा है और सूरीनाम वाला क्वेश्चन भी अच्छा है। बाकी बेसिक क्वेश्चन तो आप पढ़ते रहते हैं, नॉर्मल आपको कहीं ना कहीं मिल ही जाते हैं। ये वाला ढूंढिएगा, काफ़ी चीज़ें हरियाणा जो कर रही गवर्नमेंट वाला आरक्षण जो मैंने पूछा है उसको बताइएगा, उससे काफ़ी जानकारी आपकी और भी बढ़ जाएंगी जब आप सर्च करेंगे इस बात की। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को मैक्सिमम से मैक्सिमम लोगों में शेयर करें और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइबर थोड़े-थोड़े ही अगर बढ़ेंगे तब भी बड़ा मोटिवेशन मिलता है, नहीं तो फिर बड़ी दिक्कत हो जाती है, मतलब मन एकदम अशांत हो जाता है जब सब्सक्राइबर नहीं बढ़ते हैं, लाइक एंड शेयर्स नहीं मिलते हैं, कमेंट्स नहीं मिलते हैं। तो प्लीज़ करते रहिए, सपोर्ट करते रहिए। Thank you, thank you very much.